हाय एवरीवन, तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी यम्मी ठंडी ठंडी kesar kulfi, जिसे बनाना बहुत ही सिंपल इजी आसान तरीका बताऊंगी। तो सबसे पहले अगर चैनल पे न्यू होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो यहाँ मैंने गिट्स का kesar kulfi लिया है, ये मुझे नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पड़ा है। इसके पैकेट के पीछे सारे डिटेल दिए गए हैं। चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हमें इसमें सबसे अच्छी खासियत ये है, हमें इसमें एक पैकेट दिया रहेगा। इस तरीके से ये पैकेट है। उसके बाद हमें इसमें दो मोल्ड दिए गए हैं। अगर आपके पास kulfi मोल्ड ना हो तो आप इसमें भी kulfi जमा सकते हैं। तो अब आइए चलिए इसे बना लेते हैं। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। यहाँ मैंने एक कढ़ाई लिया है। सबसे पहले मैं थोड़ा सा इसमें पानी डाल दूंगी। उसके बाद मैं इसमें three fifty M L milk डाल दूंगी। मिल्क को हमें थोड़ा सा कुक कर लेना है। उसके बाद मुझे इसमें इस इंग्रेडिएंट्स को डाल देना है जो पैकेट में दिए गए थे। सारे इंग्रेडिएंट्स को डालने के बाद हमें इसे पाँच मिनट तक कुक करना है, ज़्यादा देर कुक नहीं करना है। इसकी बहुत ही अच्छी और ख़ासियत बात है, बहुत ही जल्दी ये कुक हो जाते हैं। बिल्कुल पाँच मिनट तक हमें इसे चलाकर कुक कर लेना है। उसके बाद गैस के फ्लेम को हमें ऑफ कर देना है। उसके बाद मैं इसे ठंडा कर लूँगी। इसे ठंडा करने के बाद जो मोल्ड उसमें दिए गए थे उसमें मैं kulfi जमाऊंगी और एक्स्ट्रा मैंने ये घर पे जुगाड़ू गिलास है इसमें मैं जमा दूंगी। तो एक एक करके मैं इस kulfi मोल्ड में kulfi को भर दूंगी और ये गिलास में भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। अच्छे तरीके से इन चारों में मैं ऐड कर दूंगी। उसके बाद kulfi के ढक्कन को लगा के और इस ग्लास में मैं इस तरीके से पैकेट लगा दूंगी, या फिर आपके पास कोई भी सेलोफिन पेपर हो तो आप वो लगा सकते हैं। और इसे ओवरनाइट फ्रीज़ कर लेना है। तो ये मैंने अच्छे तरीके से इसे रेडी कर लिया है। चारों को मैं अच्छे तरीके से ओवरनाइट फ्रीज़ कर लूँगी। ये ग्लास में मैं थोड़ा सा रबड़ लगा देती हूँ, जो पैकेट है वो थोड़ा टाइट रहेगा इस तरीके से। उसके बाद हमें इसे फ्रीज़ कर लेना है। तो दूसरे दिन जब मैं इसे निकालूंगी, वाह यार ये कितना अच्छा फ्रीज़ हुआ है। ये देखिए आप, मैं आपको इसे निकाल कर दिखाती हूँ। ये ढक्कन खोल के मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से ये फ्रीज़ हो चुका है। अब हमें इसे किसी भी चम्मच की मदद से या फिर नाइफ़ की मदद से हमें इसे साइड साइड से कट करके निकाल लेना है। तो एक एक करके मैं सारे kulfi को अच्छे तरीके से निकाल लूँगी एक प्लेट में। उसके बाद मैं इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर दूँगी। पीसेस में कट करने के बाद मैं इसके ऊपर से थोड़े से पिस्ता को बारीक चॉप करके इसके ऊपर से स्प्रिंकल कर दूंगी। उसके बाद आप इसे ट्राई करो, बहुत ही टेस्टी डिलीशियस यमी ये गिट्स का kesar kulfi आप लोग ट्राई कर सकते हो। मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा, आप लोग भी इसे ट्राई करो और मज़े से खाओ, इंजॉय करो। गर्मियों के टाइम में एक बार आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी यमी इसका टेस्ट है और बहुत ही मज़े आएंगे खाने में। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक ज़रूर करके जाना और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए। चलो बाय।